उसी से 10 किलो मेटर दूर हाजी अली की दरगाह असके सरकार कोई कंटोल नहीं कस्मीर में वैश्पोदेवी सरकार के कंटोल में है लेकिन हजरत बल्ग की दरगाह सरकार के कंटोल में नहीं कासी विस्चुनाच का मंदिर सरकार के कंटोल में है वहीं सटी हुई ग्यानवापी मस्जिद सरकार के कंटोल में नहीं मत्वरा का जनम भूमी मंदिर सरकार के कंटोल में वहीं से सटा हुआ इदगाह मस्जिद सरकार के कंटोल में नहीं वहीं हाल केरल में बद्वनाव स्वामी मंदिर सरकार के कंटोल में वहीं बगल पे थोड़ी दूर पे चर्च है थोड़ी दूर पे मस्जिद है वो सरकार के कंट्रोल में नहीं है तिरुपती बाला जी का मंदिर सरकार के कंट्रोल में है और वहीं बगल में थोड़ी दूर पे मस्जिद भी है चर्च भी है वो सरकार के कंट्रोल में नहीं है य यानियो ऐसा विधान जो सप्पर्सवाव लूप से लागू उसको किया दिस्विधान और यह जो आज आपने आपके सामने में बात रखा है मैंने यही वात जिस दिन बहसt होगी यही बात पर सुप्जिश होंगा अब आप लोग ये तैयं करिए कि जो दलीले मैं कोट में देने वाला हूँ ये जो दलील मैं आपके सामने दे रहा हूँ ये स्थीक है कि नहीं अगर ये दलील ठीक है तो कम से कम दस लूगों को ये वीडियो जरूर फारवर्ड करिए अपने पने संसद को ये link टैग करके ट्वीट करें जितने WhatsApp के group हैं जितने Telegram के group हैं उसमें इस वीडियो इस link को शेर करें अपने फेश्बुक पे इस link को शेर करें जिसे देश को पता तो चले कि इस देश में जो बहुसंखिक समाज है उसी के साथ सारे अत्याचार हो रहे है बहुसंखिक समाज के साथ ही सारी नाइंसाफी हो रही है हम तो सम्विधान की मांग कर रहे हैं समान विधान की मांग कर रहे हैं और सरकारे बहुधान चला रही है चार लाफ मंदिरों को कि अपने ले लिए लेकिन एक भी चर्च एक भी दरगा एक मज़ार एक भी मजड को अपने चेकंडूल में लिए 18 राजियों ने कंडूल में ले लिए मंदिरों को किसी एक भी राजी ने एक भी सवर से दरगा है मजार मज़िद कुछ अप्टे कंट्रोल में लिए इतनी बात मुझे आपसे कहनी थी आशा करता हूं कि आपको हमारी जो ये लॉजिक है जो आर्ग्यूमेंट है ये आपको ठीक लगा होगा और आप इसको अधिक से दिक शेयर करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आप